नमस्कार, मेरा नाम है sumit singh meht। आज का हमारा टॉपिक है radioactive disintegration and displacement law. Okay, तो हमने पिछले वाले लेक्चर में पढ़ा था कि जो Radioactivity क्या होती, हमने Radioactivity का introduction दिया था। हमने ये पढ़ा था कि हमारे पास कुछ nuclei ऐसे होते हैं जो क्या हो जाते हैं, स्पॉन्टेनियसली डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं, और वो जब वो nuclei स्पॉन्टेनियसली डिसइंटीग्रेट होते हैं तो कुछ रेडिएशन और कुछ पार्टिकल का क्या करते हैं, इमिशन करते हैं। ठीक है, ये हमने क्या किया था पिछले लेक्चर में पढ़ा था। हमने पढ़ा था कि जब भी कोई, अ, nuclei डिसइंटीग्रेट होता है या फिर जब भी कोई nuclei radioactive radioactive radiation emit करता है तो उससे तीन टाइप के रेडिएशन निकलते हैं। एक होता है alpha, एक होता है beta और एक होता है गामा। alpha और beta दो क्या होते हैं, दोनों क्या होते हैं, पार्टिकल होते हैं। और जो गामा होता है वो क्या होता है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होता है। या फिर सिंपल हम क्या बोल सकते हैं इसको, गामा क्या होता है, फोटोन होता है। जो alpha होता है वो इटसेल्फ क्या होता है, एक हीलियम का Nucleus होता है। ये हमने पढ़ा है पिछले वाले लेक्चर में कि जो alpha होता है वो खुद में क्या होता है, एक हीलियम का Nucleus होता है। और जो beta होता है वो क्या होता है, beta एक फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन होता है। क्या होता है, फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन होता है। और ये क्या होता है, गामा, हमने पढ़ा है ये क्या होता है, हमारा फोटोन होता है। ओके, और हमने ये भी पढ़ा कि जो हमारा alpha पार्टिकल है इसमें कितना चार्ज होता है, दो इलेक्ट्रॉन के बराबर पॉजिटिव चार्ज होता है। एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb charge होता है। सिमिलरली beta पे कितना चार्ज होता है, एक इलेक्ट्रॉन के बराबर नेगेटिव चार्ज होता है। ठीक है, और फोटोन में हमारा कोई चार्ज नहीं होता है, यानी कितना चार्ज होता है, जीरो चार्ज होता है। ये हमने पिछले वाले लेक्चर में पढ़ा। अब आज हम पढ़ेंगे कि जब किसी nuclei से या तो alpha पार्टिकल निकलता है या फिर जब beta पार्टिकल निकलता है या फिर जब गामा रेडिएशन निकलता है, तब जिस पार्टिकल, जिस Nucleus से ये निकल रहे हैं उस Nucleus में क्या इफेक्ट आता है, यही आज हम सीखेंगे। ओके, सबसे पहले सीखते हैं कि जब किसी nuclei से या फिर जब कोई nuclei alpha पार्टिकल का रेडिएशन करता है या फिर alpha पार्टिकल एमिट करता है तब उस nuclei में क्या इफेक्ट आता है, तो देखते हैं। चलिए, ओके, सबसे पहले मैंने अज्यूम कर लिया कि मेरे पास कोई ये क्या है, nuclei है, किसी एटम का nuclei है। और हम जानते हैं nuclei को हम कैसे दिखा सकते हैं, इस तरीके से दिखा सकते हैं। एक एक्स क्या है, nuclei है, जहां जेड क्या है उसका एटॉमिक नंबर है, और ए क्या है इसका मास नंबर है। ए का मतलब क्या हुआ, number of proton plus number of neutron in nucleus, और जेड क्या हुआ, नंबर ऑफ प्रोटॉन हुआ। ओके, नाउ अब ये nuclei है, इस nuclei से क्या निकल रहा है, हमारा alpha पार्टिकल बाहर निकल रहा है, माइनस alpha.
क्या बाहर निकल रहा है, माइनस alpha बाहर निकल रहा है। यहाँ बोल सकता हूँ मैं क्या निकल रहा है, एक हीलियम का Nucleus क्या हो जा रहा है, बाहर निकल रहा है। तो इससे क्या बाहर निकल रहा है, टू एच ई फोर क्या हो जा रहा है, बाहर निकल रहा है। तो मैं देख रहा हूँ दो प्रोटॉन गायब हो जाएंगे और दो न्यूट्रॉन क्या हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन क्या हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे। यानी कहने का मतलब क्या हुआ, जैसे ही यहाँ पर जो नया एटम बनेगा या फिर जो नया Nuclei बनेगा हमारा, वो क्या होगा हमारा, उसमें क्या होगा, जो हमारा जेड है या फिर जो एटॉमिक मास है वो दो यूनिट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, या एटॉमिक नंबर है वो क्या हो जाएगा, दो यूनिट कम हो जाएगा, और जो मास नंबर है वो चार यूनिट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। मैंने अज्यूम कर लिया कि यहाँ पर मेरे पास जो पार्टिकल मिला, जो नया मेरे पास क्या मिला, Nuclei मिला, या जो नया एटम मिला वो क्या है मेरे पास, वाई है। अगर तो इस वाई में जो नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने होंगे, जेड माइनस टू होंगे, क्योंकि दो प्रोटॉन यहाँ बाहर निकल गए, किसके साथ, इस beta पार्टिकल के साथ। और जो इसके, इसमें जो मास नंबर होगा वो क्या होगा, ए माइनस फोर हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है कि जो चार न्यूक्लियॉन है वो क्या हो गए, बाहर निकल गए। तो जब भी कोई alpha क्या होगा, alpha decay होगा या फिर alpha पार्टिकल किसी Nucleus से बाहर निकलेगा या फिर alpha पार्टिकल का इमिशन होगा रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से, तब हमारा क्या होगा कि जो हमारा मास नंबर में कितनी कमी आ जाएगी, चार की कमी आ जाएगी, और जो हमारे पास, उम, क्या है, एटॉमिक नंबर है उसमें कितनी कमी आ जाएगी, दो की कमी आ जाएगी। अब यहाँ पर जो ये दो Nuclei हमको मिले, इन दोनों Nuclei के लिए नाम है। इस Nuclei से एक नया Nuclei बन रहा है, तो इस Nuclei को हम बोलते हैं क्या, पेरेंट Nuclei. क्या बोलते हैं, पेरेंट Nuclei. तो इधर वाला Nuclei क्या हुआ, पेरेंट Nuclei हुआ, यानी जिससे alpha पार्टिकल बाहर निकल रहा है उसे हम क्या बोलते हैं, पेरेंट Nuclei बोलते हैं। और ये Nuclei जो यहाँ पर हमको नया Nuclei मिला इसे हम बोलते हैं क्या, डॉटर Nuclei. क्या बोलते हैं, डॉटर Nuclei बोलते हैं। ओके, ये तो किस केस में हो गया, जब हमारा क्या निकल रहा है, alpha पार्टिकल बाहर निकल रहा है। ओके, इतनी बात समझ में आई। नाउ अब हम किसके लिए देखते हैं कि जब किसी Nuclei से या फिर जब किसी रेडियो एक्टिव एलिमेंट से क्या निकलता है, हमारा beta पार्टिकल निकलता है, तब क्या होगा। ये तो किसके लिए था, alpha के लिए। Now for beta particle. Okay, beta particle क्या है, एक इटसेल्फ एक इलेक्ट्रॉन है। अब जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा, देखो तब क्या होता है। मैंने अज्यूम कर लिया कि जो हमारा पेरेंट Nuclei है वो क्या है, एक्स है और एक्स जेड ए है, यानी इस पर जो नंबर ऑफ प्रोटॉन जेड है और टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन कितने हैं, ए है। और जैसे ही इस Nuclei से क्या बाहर निकला, हमारा beta पार्टिकल क्या हुआ, बाहर निकला। क्या हुआ, हमारा beta पार्टिकल बाहर निकला। तो जो नया जो डॉटर Nuclei मिलता है उसमें क्या होता है, माना वो डॉटर nuclei क्या है, वाई है, तो देखा गया कि जो वाई में क्या हुआ कि एक नंबर ऑफ प्रोटॉन इंक्रीज कर गया, लेकिन जो number of total number of nucleon था वो क्या रहा, सेम रहा। देखो हुआ क्या कि जब भी किसी रेडियो एक्टिव एलिमेंट से beta रेडिएशन निकलता है या फिर beta पार्टिकल का इमिशन होता है, तो जो डॉटर nuclei हमको मिलता है उस डॉटर nuclei में जो हमारा एटॉमिक नंबर है वो एक यूनिट क्या कर जाता है, इंक्रीज कर जाता है, लेकिन जो टोटल मास नंबर होता है वो क्या रहता है, सेम रहता है। यानी कहने का मतलब ये है कि जो number of proton in nuclei क्या हो जाते हैं, एक यूनिट क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, लेकिन टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन क्या रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं। अब ये बात सुनने में थोड़ा अजीब सी लग रही है क्योंकि हम इसको पहली बार देख रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो मॉडर्न थ्योरी है वो मॉडर्न थ्योरी ये कहती है कि जब भी हमारे पास क्या होता है, beta decay होता है या फिर जो beta यहाँ से बाहर निकलता है किसी पेरेंट nuclei से, जब beta beta पार्टिकल का इमिशन होता है तब जो हमारा Nucleus के अंदर जो न्यूट्रॉन होता है वो किसमें चेंज हो जाता है, प्रोटॉन में चेंज हो जाता है। तो इस जो प्रोसेस यहाँ पर हो रही है, एक्चुअल में इस प्रोसेस के दौरान क्या होता है कि किसी Nucleus के अंदर एक न्यूट्रॉन किसमें चेंज हो जाता है, प्रोटॉन में चेंज हो जाता है, और यहाँ से क्या निकलता है, एक beta पार्टिकल निकलता है, यानी beta नेगेटिव निकलता है, प्लस एक और चीज़ निकलती है जिसको हम न्यूट्रिनो बोलते हैं। इसकी बात डिस्कस नहीं कर रहे हैं अभी, हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो ओके, तो जैसे ही एक Nucleus या फिर न्यूट्रॉन किसमें चेंज होता है, प्रोटॉन में चेंज होता है, तो यहाँ पर एक नंबर ऑफ प्रोटॉन तो बढ़ जाएगा लेकिन एक नंबर ऑफ न्यूट्रॉन घट भी जाएगा। तो इसका मतलब जो टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन होंगे या फिर जो मास नंबर होगा वो क्या रहेगा, अनचेंज रहेगा। यही कारण है कि जब हमारा beta decay होता है कि जो हमारा प्रोटॉन है वो क्या हो जाता है, एक यूनिट इंक्रीज कर जाता है, या फिर जो जेड है वो क्या कर जाता है, एक यूनिट इंक्रीज कर जाता है, यानी हम इसको क्या बोलेंगे, मास सॉरी एटॉमिक नंबर क्या कर जाता है, एक यूनिट से इंक्रीज कर जाता है, लेकिन जो हमारा मास नंबर होता है वो क्या रहता है, सेम रहता है, ठीक है। तो ये तो क्या हो गया हमारा beta decay हो गया। beta decay में सिंपल क्या होता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन में चेंज हो जाता है और क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन या फिर एक beta पार्टिकल बाहर निकलता है, साथ में एक और निकलता है, इसकी बात हम अभी नहीं करेंगे, इसे हम क्या बोलते हैं, न्यूट्रिनो बोलते हैं। ओके, नाउ ये तो किसके लिए हो गया, जब beta decay हो रहा है। अब देखते हैं हम किसके लिए, गामा के लिए। यानी गामा का मतलब क्या हुआ, simple radio electromagnetic radiation. Gamma photon का मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, जिसके हाई एनर्जी का जो फोटोन होगा, यानी ये क्या है, इसकी एनर्जी क्या होती है, हाई एनर्जी फोटोन होता है ये एक्चुअल में, ठीक है। कभी-कभी इसकी एनर्जी, अगर ये हाई एनर्जी फोटोन है तो इसकी वेवलेंथ क्या होगी, बहुत छोटी होगी, और कभी-कभी इन फोटोन की वेवलेंथ या फिर जो गामा रेडिएशन है इसकी wavelength x ray wave x ray radiation से भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। यानी ये बहुत हाई एनर्जी के क्या होते हैं, फोटोन होते हैं। यानी गामा पार्टिकल का जो रेडिएशन होता है या फिर जो रेडिएशन होता है गामा रेडिएशन, वो क्या होता है, बहुत हाई एनर्जी का होता है। अब ये रेडिएशन का इमिशन कब होता है, एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब भी alpha decay और beta decay होगा, जब भी alpha decay या beta decay होगा, यानी सिंपल सा कहने का बात है कि जब भी alpha पार्टिकल का एमिशन होगा या फिर beta पार्टिकल का एमिशन होगा, इन दोनों के साथ ही हर बार एक या दो फोटोन निकलेंगे ही निकलेंगे, या तो एक निकलेगा या फिर मोर देन वन निकलेंगे। यानी कहने का मतलब यह है चाहे वो beta प्रोसेस सॉरी चाहे वो alpha का इमिशन हो या फिर beta का इमिशन हो, हर प्रोसेस में एक या दो क्या निकलेंगे, इनके साथ फोटोन निकलेंगे, एक दो मोर देन टू भी हो सकते हैं। एक तो ये हो गया, ठीक है, यानी रेडिएशन तो निकलता ही निकलता है, चाहे वो alpha वाले केस हो या फिर beta वाला केस हो। इसी के साथ साथ एक एक बार और रेडिएशन निकलता है, वो कब निकलता है कि अगर हमारा nuclei कहाँ एक्साइ कहीं एक्साइटेड स्टेट में है, ठीक है, या फिर हाई एनर्जी क्वांटम स्टेट में है, तो जब वो हाई एनर्जी क्वांटम स्टेट से लो एनर्जी क्वांटम स्टेट में आता है तो क्या करता है, गामा फोटोन या फिर गामा रेडिएशन का क्या करता है, इमिशन करता है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जब कोई nuclei हाई एनर्जी स्टेट से लो एनर्जी स्टेट में आता है या फिर वहाँ से नीचे जंप करता है, तो उस दौरान क्या करता है, एक रेडिएशन एमिट करता है, और रेडिएशन कौन सा होता है, गामा रेडिएशन होता है, या फिर सिंपल हाई एनर्जी क्या होता है, फोटोन होता है। तो ये तो कौन सा केस हो गया, गामा वाला केस हो, गामा रेडिएशन। एक तो alpha और beta के साथ तो निकलेगा ही निकलेगा, साथ ही साथ और कब निकलेगा, जब हमारा nuclei कहीं हाई एनर्जी स्टेट में होगा और उसको वहाँ से उठा के वहाँ से वो कहाँ आएगा, जब लो एनर्जी स्टेट में क्या करेगा, ट्रांजिशन करेगा, उस दौरान भी क्या होगा, जो गामा रेडिएशन है वो क्या करेगा, इमिट करेगा। ओके, नाउ ये तो क्या हो गया कि alpha पार्टिकल का रेडी alpha पार्टिकल का एमिशन कैसे होगा, beta पार्टिकल का एमिशन कैसे होगा और गामा पार्टिकल का एमिशन कैसे होगा, ये तो ये हो गया। नाउ अब हम बात करते हैं कि displacement law की। displacement law बड़ा सिंपल है कि ये हमको दिया था किसने, फजान और Soddy ने इस चीज़ को स्टडी किया और यहीं से क्या दिया, डिस्प्लेसमेंट का लॉ दिया। एक और इम्पोर्टेंट बात कि वो क्या है कि जब हमारा क्या हो रहा है, गामा रेडिएशन बाहर निकल रहा है तो nuclei में कोई भी चेंज नहीं आएगा, क्योंकि उसमें न तो प्रोटॉन बाहर निकल रहे, न्यूट्रॉन बाहर, पार्टिकल तो बाहर निकल ही नहीं रहे, सिर्फ सिर्फ क्या निकल रहा है बाहर, एक फोटोन निकल रहा है, यानी मासलेस चीज़ निकल रही है, चार्जलेस चीज़ निकल रही है, जो फोटोन है वो बाहर निकल रहा है, हाई एनर्जी फोटोन बाहर निकल रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब भी गामा रेडिएशन इमिट करेगी को, कोई कोई nuclei, तो उस केस में हमारे nuclei में या फिर जो हमारा पेरेंट nuclei है उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, ठीक है। तो ये कौन सा था हमारा, गामा रेडिएशन के केस में। अब जो दो साइंटिस्ट थे जिनका नाम था Soddy और फजान, उन दोनों ने ही इस चीज़ को स्टडी किया और एक रूल दिया जिसको हम बोलते हैं क्या, डिस्प्लेसमेंट रूल बोलते हैं, ठीक है।
Displacement law of Soddy and Fajans, ठीक है, Soddy and फजान, Soddy और फजान का displacement law. Soddy और फजान ने इन जो रिएक्शन यहाँ पर हमने हो रही है या फिर जो nuclei हमारा पेरेंट nuclei डॉटर nuclei में चेंज हो रहा है during alpha emission and during beta emission, तब उन्होंने देखा, उन्होंने यहाँ से रूल दिया, यानी उन्होंने लॉ दिया। उस लॉ का जो स्टेट है वो बड़ा सिंपल है, हम ऐसे ही इसको बोलेंगे। तो लॉ का जो रूल है, जो स्टेट है वो क्या है कि जब भी किसी nuclei से, ध्यान से सुनना, या nuclei या एटम से भी बोल सकते हैं हम, जैसे कि हम जानते हैं कि एटम को अगर हम पीरियोडिक टेबल में अरेंज करें तो किसके अकॉर्डिंग करते हैं, उसके एटॉमिक नंबर के, एटॉमिक नंबर के आधार पर क्या करते हैं, उसको हम लेफ्ट से, सॉरी, लेफ्ट से राइट को क्या करते हैं, फिल करते हैं। हमको पता है हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम ऐसे करके, ठीक है। तो जैसे ही हम, जैसे ही किसी nuclei से या फिर किसी एटम से क्या होता है, एक beta पार्टिकल का डिके होता है। क्या होता है, किसी भी, जब किसी भी एटम से एक beta पार्टिकल का डिके होता है और जो हमको नया पार्टिकल देखने को मिलता है, जो नया एटम मिलता है, उसमें क्या हो जाता है, एक एटॉमिक नंबर क्या हो जाता है, इंक्रीज कर जाता है, यानी वो पीरियोडिक टेबल में क्या कर जाता है, एक खाना राइट को क्या कर जाएगा, शिफ्ट कर जाएगा, ठीक है। आप पीरियोडिक टेबल को देखोगे तो उसमें अगर ये अगर nuclei है जिसका एटॉमिक नंबर जेड है तो उसके ठीक बगल वाला nuclei कौन सा होगा, जिसका एटॉमिक नंबर क्या होगा, जेड प्लस वन होगा, ठीक है। तो जैसे ही beta decay होगा तो पीरियोडिक टेबल में एटम क्या कर जाएगा, एक खाना दाहिनी ओर शिफ्ट कर जाएगा। और जब भी क्या होगा, alpha decay होगा, कितने खाने, दो खाने बाएँ शिफ्ट कर जाएगा, कौन, एटम, ठीक है, हाँ पीरियोडिक टेबल में, यानी डिस्प्लेस कर जाएगा। और इसी को क्या बोलते हैं हम, Soddy और फजान का displacement law बोलते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर उसको लिख दूंगा, आप देख लीजिए। स्टेट क्या है, सिंपल सा है कहना कि जब भी कोई पार्टिकल या फिर जब भी कोई एटम में क्या होता है, beta decay होता है, तो हमारा एटम पीरियोडिक टेबल में एक खाना राइट शिफ्ट कर जाता है, ठीक है, या फिर राइट डिस्प्लेस कर जाता है। और जब भी क्या होता है, alpha decay होता है या फिर alpha पार्टिकल का इमिशन होता है, तब क्या होता है, जो हमारा एटम है वो एक खाना लेफ्ट शिफ्ट कर जाता है, ठीक है। तो यही क्या है, हमारा फजान्स रूल है। ओके, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे कि जो हमारा रेट ऑफ इमिशन है, किस तरीके से जो rate, rate of emission of radioactive, radioactivity है, उसको हम देखने की कोशिश करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।